आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है synthetic human hair wigs are made from a copolymer of vinyl chloride and acrylonitrile and is called. तो हमें बताना है कि जो सिंथेटिक ह्यूमन हेयर विग्स होती हैं, जिन्हें हम बनाते हैं from vinyl chloride and acrylonitrile, उसे हम क्या कहते हैं। तो पहले तो हम देखते हैं कि इन दोनों से हमारा कौन सा पॉलीमर यानी कि copolymer बनता है। तो यहाँ पर हमारे पास है विनाइल क्लोराइड यानी कि C H two double bond C H, और यहाँ पर एक क्लोरीन एटम होगा। साथ में हम ले रहे हैं acrylonitrile यानी कि विनाइल साइनाइड, जो कि हमारा होता है सी एच टू सी एच यहाँ पर सी एन। तो जब हम इन दोनों के ही एन मोल्स ले लेंगे और यहाँ पर हम करा देंगे पॉलीमराइजेशन, तो क्या होगा, इनके एन मोल्स आपस में कंबाइंड हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमें एक पॉलीमर मिलेगा जो कि कुछ इस तरह होगा। ये हमारे यहाँ पर क्लोरीन एटम है, यहाँ पर एक दूसरा जो विनाइल साइनाइड है यानी कि acrylonitrile वह जुड़ जाएगा और इनके इस तरह से एन मोल्स आपस में कंबाइन हो जाएंगे। तो इसे हम लोग यहाँ पर बोलते हैं डाइनैल। अब इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, हमें पता होना चाहिए कि इसे हम क्या बोलते हैं। तो ये हमें यहाँ पर याद रखना है कि इसका नाम होता है डाइनैल, जिसे हम सिंथेटिक ह्यूमन हेयर विग्स के तरह यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वह होगा ऑप्शन डी यानी कि डाइनैल।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।